टाइप्स ऑफ नंबर्स कितने होते हैं और कौन-कौन से किस्म के होते हैं उसको हम इस समराइज करने वाले हैं इस लेक्चर के अंदर। number theory में हमने डिटेल में पढ़े हैं काफ़ी नंबर्स, अब उनको बारी-बारी देखने का वक्त आ चुका है। Let's deep dive into again और deep dive into it in the number theory यार, उसमें जाते हैं और दोबारा से देखते हैं। जो मैंने मिस कर दिए थे वो भी आपको बताने लगा हूँ। सो number theory क्या है? ये ब्रांच ऑफ mathematics है जिसको क्वीन ऑफ mathematics भी बोला जाता है। इसके अंदर टाइप्स ऑफ नंबर्स जो है हमारे पास, हम उनको देखने वाले हैं। सबसे पहला जो है हमारे पास, that is called natural number. ठीक है, नेचुरल नंबर ऐसे नंबर होते हैं जो पॉजिटिव इंटीजर होते हैं, ग्रेटर देन जीरो। पॉजिटिव भी होंगे और इंटीजर भी होंगे। इंटीजर क्या होता है मैंने आपको बड़ी डिटेल में बताया, ऐसे नंबर जो डेसिमल पॉइंट्स ना रखते हों और वो ग्रेटर देन जीरो होंगे, यानी कि जीरो नहीं होगा। इसका मतलब वन से टू से ऑनवर्ड अंटिल इन्फिनिटी आपके पास जो नंबर इंटीजर के तौर पे आते हैं, these are called natural numbers. Second numbers हैं हमारे पास होल नंबर्स। होल नंबर्स ऐसे नंबर्स होते हैं जो नेचुरल नंबर की तरह होते हैं, बट दीज इंक्लूड जीरो। यहां पे जीरो भी होगा। होल का मतलब सारे नंबर जितने भी mathematics के अंदर नंबर्स हैं, खासतौर पे पॉजिटिव इंटीजर्स, नॉट नेगेटिव। ठीक है, नेगेटिव नहीं होंगे इसमें और जीरो होगा बट इंटीजर्स होंगे। तो ये हो गया होल नंबर्स। फिर इंटीजर्स की तरफ चलते हैं। जारी बात है आपने पढ़े हैं इंटीजर्स, तो इनको दोबारा से देख लेते हैं। इंटीजर्स क्या होते हैं? इंटीजर्स होते हैं एनी नंबर जो पूरा हो, यानी कि एनी नंबर जो पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है और होल नंबर भी हो। इसमें जीरो भी इंक्लूड है। So zero, one, two, three, four, five, six and so on. और जीरो से बैक साइड पे भी आपने आना है, minus one, minus two, minus three, minus four और अंटिल इन्फिनिटी। ठीक है, तो इंटीजर्स क्या होते हैं? Set of positive integers, negative integers and zero. इन, इनके अंदर सारी चीजें आ जाती हैं। देन हमारे पास आते हैं चौथे नंबर पे प्राइम नंबर्स, जो मैंने उस दिन में पढ़ाए थे, सिर्फ आपको रिपीट करवा रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि प्राइम नंबर्स और बाकी नंबर्स जो हैं उनको किस तरीके से हम डिफर करते देखते हैं। प्राइम नंबर्स ऐसे होते हैं जो ग्रेटर देन वन हो, यानी कि वन नहीं होगा इसमें, और जो सिर्फ और सिर्फ अपने ऊपर एक मिनट चैट में मैं देख रहा था, यस ओके। सो सिर्फ और सिर्फ ऐसे नंबर या तो वो अपने खुद पे डिवाइड हो सके, ठीक है, या वो सिर्फ एक पे डिवाइड हो सके, यानी कि दुनिया में जितने भी नंबर्स हैं वो सिर्फ अपने आप पे डिवाइड हो सकते हैं या वन पे डिवाइड हो सकते हैं। These are called prime numbers. और प्राइम नंबर्स जो हैं, जब आप कोई बड़ी क्वांटिटी देखते हैं उसके पास पास प्राइम नंबर्स जो हैं बहुत ज़्यादा होते हैं, जब दूर जाते रहते हैं तो प्राइम नंबर कम हो जाते हैं। से फॉर एग्जाम्पल अगर आप स्टार्ट से शुरू करेंगे तो आपके पास जो प्राइम नंबर्स हैं दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह और इसी तरीके से वो वाले नंबर जो किसी और पे डिवाइड ना हो, not dividable on other numbers, ठीक है, या अपने आप पे डिवाइड है या वो एक पे डिवाइड होते हैं। फिर इसके बाद आता है हमारे पास कंपोजिट नंबर, जो आपको मैंने पहले भी बताया था, दोबारा से रिपीट कर लेते हैं। पांचवा नंबर है हमारा कंपोजिट नंबर। कौन से होते हैं जी बताएंगे ज़रा, आपका भी साथ साथ इम्तिहान ही है किस्म का। Composite, C O M P O S I T E, composite number. ऐसे नंबर जो प्राइम नहीं है, ठीक है, मतलब प्राइम का उल्ट, मैं यहाँ पे लिटरली लिख देता हूँ प्राइम का उल्ट, यानी कि जो प्राइम नहीं है, जो दो से ज़्यादा जिनके डिवाइजर्स जो हैं हैविंग मोर देन टू डिवाइजर्स, यानी कि ऐसे नंबर जो दो से ज़्यादा नंबर्स पे डिवाइड हो जाए, ठीक है, एक, दो और चार, ये चार के डिवाइजर्स हैं, तो इसका मतलब है ये एक कंपोजिट नंबर है, सही हो गया। फिर हमारे पास आते हैं rational, rational numbers. Rational numbers, rational numbers क्या होते हैं? ये ऐसे नंबर होते हैं जिसको हम दो नंबर्स को ऐसे लिखते हैं, फॉर एग्जांपल तीन बाय टू, मतलब इस तरीके से हम उन्हें लिखें कि उनका एक रेशन निकला है, हमारे पास रैशनल निकला है, जिसको हम बेसिकली बोलते हैं कि वो क्वोशेंट ऑफ टू इंटीजर हो, या आपके पास नॉमिनेटर डिनोमिनेटर हो जाए हमारे पास, और दो बेसिकली दो डिजिट्स उनको अगर हम डिवाइड करें एक दूसरे पे। और इसमें एक रूल ये भी है रैशनल नंबर के ऊपर कि डिनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए, दिस कांट बी जीरो, ठीक है। तो अगर हम तीनों को डिवाइड करें तो इनको कहा क्या जाता है? अगर एक रैशनल नंबर में लिखूं फोर फाइव फाइव, तो इसको बोलते हैं हम न्यूमरेटर, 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 इसको बोलते हैं फ्रैक्शन बार, और इसको हम बोलते हैं डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर, ठीक है। इस तरीके से हम देखते हैं। समझ आ गई आपको? तो जो टॉप नंबर होता है एक फ्रैक्शन का उसको हम फोर बोलते हैं, नीचे वाले को हम फाइव बोल देते हैं जो नीचे वाला डिनोमिनेटर है, और सेंटर में फ्रैक्शन बार होती है। और इन इस पूरी चीज़ को हम फ्रैक्शन भी बोलते हैं, यानी कि फोर बाय फाइव ये एक फ्रैक्शन है, यानी कि पूरे हिस्से का फोर बाय फाइव है। So we will see these numbers later on as well, ठीक है। मैं एक आपको मिसाल देता हूँ। ये मेरे पास एक इस तरीके से मैंने एक चीज़ ड्रॉ की। अगर मैं इसके ऐसे कॉर्नर मिला के इसे गुलाई में ले जाऊं, I know कि मेरी गुलाई जो है वो थोड़ी सी कम ही सही होगी, but still I am trying. अगर ये एक पिज़्ज़ा हो, अब आपको समझ आएगी, ये एक पिज़्ज़ा है, ठीक है। पिज़्ज़ा आप बना रहे हैं, ऑर्डर दिया है या आप खुद खा रहे हैं, तो आपके पास एक पिज़्ज़ा है, इसकी क्वांटिटी कितनी है? वन, यानी कि इसकी जो क्वांटिटी है मैं इसको वन लिख देता हूँ, ठीक है। वन इसकी क्वांटिटी है एक पिज़्ज़ा की। अब अगर आप गौर करें तो इस पिज़्ज़ा के चार हिस्से हुए हैं, एक, दो, तीन और चार, ठीक है। समझ आ गई बात की? अब ये टोटल हिस्से हो गए हैं चार इसी के, सही है। एक हिस्सा ये वाला जो हिस्सा नंबर दो है ये खा लेता है कोई, पीछे बचते हैं आपके पास तीन हिस्से, ठीक है। तो चार में से तीन हिस्से आपके पास बच रहे हैं, यानी कि थ्री फ्रॉम फोर। तो ये जो बचा हुआ पिज्जा है जिसकी इस तरीके से आपके पास शेप बनेगी, समथिंग लाइक दिस, ये जो है ये वन का थ्री बाय फोर है, यानी कि अगर एक को चार में डिवाइड करें तो उसका थ्री बाय फोर बनता है। तो इस तरीके से हम डिफरेंट चीज़ों को डिवाइड कर सकते हैं और फ्रैक्शंस इस तरीके से निकाली जाती हैं। ये यूजुअली जब आप यूनिट्स के अंदर जाएंगे तब आपको पता चलेगा, but for now I will just stay here to explain के फ्रैक्शन हमारे पास किस तरीके से आती है, ठीक है। तो फ्रैक्शन की भी आपको समझ आ गई होगी। अक्सर औकात लोगों को समझ होती है लेकिन उन्हें पता नहीं होता कि ये क्या चीज़ें हमारे पास चल रही हैं। रैशनल नंबर्स मैंने आपको बता दिया। फिर आते हैं हमारे पास इररेशनल नंबर्स। Irrational, rational numbers.
ये अब मैं आपको एक छोटी सी मिसाल दूंगा, आपको समझ आ जाएगी। ये ऐसे नंबर्स होते हैं कि आप इनको फ्रैक्शंस या आप रैशनल नंबर्स नहीं लिख सकते, यानी कि उल्ट हो जाएगा रैशनल्स का, उल्टा ऑफ रैशनल। तो रैशनल नंबर क्या है जो फ्रैक्शन में लिखे जा सकें, या आपके पास क्वोशेंट्स ऑफ टू इंटीजर हो, ठीक है। तो टू इंटीजर्स को अगर आप ऐसे लिखते हैं तो ये आपके पास रैशनल नंबर्स आ जाता है। लेकिन इरेशनल नंबर हो, ये होगा जो ऐसे ना लिखे जाएं। वो कौन से नंबर हैं? ऐसे नंबर जिनका नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशंस हो, यानी कि उनकी डेसिमल एक्सपेंशंस ख़त्म ना हो। फॉर एग्जाम्पल इस हिस्से को आप जानते होंगे, ये जो मैं यहाँ पे ड्रॉ करने वाला हूँ, होपफुली आपको पता होगा काफ़ी लोगों को, इसको क्या बोलते हैं। इस तरीके से आपने अक्सर औकात पढ़ा होगा math में, एक होता वड्डा पाई, इसको हम पाई बोलते हैं, ठीक है। तो पाई की वैल्यू क्या है ये आप देखिएगा, 3.142222222 जाती रहती है, जाती रहती है नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल पॉइंट्स में। अगर आप इसी तरीके से दो का जज़र लेंगे, ठीक है, जिसको हम अंडर रूट बोलते हैं तो या स्क्वायर रूट बोलते हैं, जब आप वो लेंगे इसकी वैल्यू क्या आती है ये भी चेक कीजिएगा। तो इरेशनल नंबर्स ऐसे होते हैं that can not be expressed as a quotient of two integers. These numbers have non repeating not terminating decimal expansions, ठीक है। तो इस तरीके से आपको पता चल जाएगा। आगे समझ? तो मैंने यहां पे जानबूझ के पी आई ई लिखा है और आपने अभी चेक करना है कि हमारे पास जो पाई है दिस वन, इसके स्पेलिंग क्या है और इसकी वैल्यूज कहां तक जाती हैं, ठीक है। Spelling of pi and values. और यूजुअली जब आप वैल्यूज़ को देखते हैं ना, पाई की वैल्यूज़ काउंटेबल है या नहीं है, ये भी आपने सर्च करना है, और ये भी सर्च करना है कि किस किस किन किन लोगों ने पाई की वैल्यू जो है आज तक काउंट करने की कोशिश की है, ठीक है। समझ आ गई बात की? और इसकी फ्रैक्शन ऐसी है जो चेंज होती रहती है। और अगर मैं चेक कीजिएगा, अब आप कहेंगे कि यार ये तो फ्रैक्शन में भी लिखा जा सकता है, मैं लिख देता हूँ बाईस बाई सात, इसका आंसर मुझे ढूंढ दें। फिर जब आप इसको रिजॉल्व करेंगे ना, आपके पास नॉन एंडिंग डेसिमल पॉइंट्स आना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। और पाई के जो स्पेलिंग है वो पी आई है, ठीक है। So just, just look into it, आपको समझ आ जाएगी कि नंबर्स के अंदर, फ्रैक्शंस के अंदर आप किस तरीके से इन चीज़ों को देखते हैं। फिर हमारे पास आ जाते हैं रियल नंबर्स। रियल नंबर्स ऐसे नंबर्स होते हैं which are set of all rationals plus irrational numbers.
यानी कि ऐसे नंबर जो रैशनल और इरेशनल दोनों को मिला के बनते हैं उन्हें हम बोलते हैं रियल नंबर्स, ठीक है। फिर हमारे पास आ जाते हैं algebraic numbers, algebraic, algebraic numbers, क्योंकि हम अलजेब्रा की तरफ मूव करने वाले हैं, so I am just giving you some idea. Algebraic numbers ये क्या होते हैं अलजेब्रिक नंबर्स? अगर इसकी मैं देसी बल्कि गोरों की डेफिनेशन लिखता हूं जो which is a little bit difficult, numbers that are roots of non zero polynomial equations with integer coefficients. काफ़ी मुश्किल हो गया, ठीक है। तो अलजेब्रिक नंबर्स बेसिकली ऐसे नंबर्स होते हैं जो रूट्स होती हैं of non zero polynomial equations. Polynomial equations क्या होती हैं वो भी हम देखेंगे और आपको अच्छे तरीके से समझाऊंगा अभी कि अलजेब्रा क्या होता है और किस तरीके से अलजेब्रा की डिफरेंट जो हमारे पास टाइप्स हैं वो भी आती हैं। तो अलजेब्रिक नंबर्स आप एक दफ़ा ज़रूर देख लीजिएगा खुद से, ऐसे नंबर्स जो रूट्स होते हैं basically for non zero equations के, यानी कि रूट्स ऑफ दोज इक्वेशंस, उनको हम अलजेब्रिक नंबर्स बोलते हैं। अब अलजेब्रा के अंदर आपको समझ आएगा बेसिकली जाके कि अलजेब्रा होता क्या है, ठीक है। फिर मैंने आपको बताए थे परफेक्ट नंबर, फिर कॉन्ग्रेंट नंबर भी हैं, मॉडुलर नंबर्स भी हैं, there are many other types. तो आपने एक छोटी सी असाइनमेंट क्रिएट करनी है अपने लिए। असाइनमेंट यहाँ पे आपको मैं दे देता हूँ, आज की लास्ट असाइनमेंट है, वो क्या है, types of numbers in number theory. वो कौन कौन से नंबर्स हैं जो number theory के अंदर पाए जाते हैं, उनकी टाइप्स आपने एनलिस्ट करनी है, एक टेबल बनाना है और उस टेबल में उसकी सारी इंफॉर्मेशन आपने लिख के उसका स्क्रीनशॉट जो है वो सेंड करना है। Not the file at itself, आपने स्क्रीनशॉट जो सेंड करना है डिस्कॉर्ड के चैनल के अंदर, उसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो यहाँ पे मैं अपनी जो स्ट्रीमिंग है उसे रोकता हूँ एंड होपफुली आपको समझ आ गई होगी कि आज हमने जो चीज़ें देखी वो बेसिकली तीन या चार इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वो मैंने आपको बता दी हैं। और number theory को हम यहीं पे समाप्त करेंगे, इससे आगे नहीं चलने वाले number theory को लेके, क्योंकि हमने लीनियर अलजबरा, कैलकुलस और इस तरह की चीज़ों पे मूव करना है। मैं बड़ी कोशिश करके ना रिटेन करके इन्फॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ, यानी कि थोड़ी थोड़ी इन्फॉर्मेशन आपको दे रहा हूँ ताकि आपका ना हो जाए, समझ रहे हैं बात को। तो इसी के साथ ही आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जो लिंक्स हैं उनको अपने पास सेव कर लें। ख़ास तौर पे जो हमारा 6 मंथ्स datascience का कोर्स है वो चल रहा है, ये उसी का पार्ट है। और साथ में मैंने Zero to Math सीरीज़ जो है वो आपको दी है, वो आप चेक कर लें। और बाकी जितने भी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ख़ास तौर पे व्हाट्सएप का हमारा चैनल प्लस, अ, आपको मिलेगा, अ, हमारी वेबसाइट का लिंक, वहाँ पे जाके डिफरेंट ब्लॉग्स जो हम लिख रहे हैं उनको भी पढ़ते जाएँ। अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें एंड टेक केयर। अल्लाह हाफिज़।